Hello everyone, welcome to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, आज ही एक जो है नोटिफिकेशन आई है, आप लोगों ने देखा होगा सरकारी रिजल्ट पे UP Police SI और ASI Recruitment 2021 को लेकर। तो चलिए इसके बारे में हम लोग विस्तार से जान लेते हैं कि इसका नोटिफिकेशन कब आया है फ्रेंड, और इसके लिए क्या जो है एलिजिबिलिटी है, क्राइटेरिया जितनी भी है सब कुछ इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो पुलिस एसआई पुलिस एएसआई के पदों पर सीधी भर्ती 2020 का नोटिफिकेशन 1329 पदों पर होगा चयन। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और बेल बटन पे क्लिक कर दो, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स चेक इट। तो फ्रेंड, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ ने पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय, पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक एवं पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा के पदों पर सीधी भर्ती 2020 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। यूपी पुलिस की ओर से अपनी वेबसाइट U P P B P B dot G O V dot in पर 23 मार्च 2021 यानी मंगलवार को आज ही के दिन जारी किया गया इस भर्ती नोटिफिकेशन के तहत कुल 1329 पदों पर योग्य अभ्यर्थियों का चयन होगा। यूपी पुलिस में एएसआई और एएसआई बनने के इच्छुक अभ्यर्थियों 1 मई 2021 से यूपी पुलिस की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इन पदों के लिए महिला व पुरुष दोनों अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। UP Police SI भर्ती की जो महत्वपूर्ण तिथियां हैं वो मैं आपको बता दूं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू होने की तिथि जो है 1 मई 2021 है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि जो है 31 मई 2021 है। आवेदन शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि 31 मई 2021 है। आवेदन पत्र सबमिट करने की अंतिम तिथि भी 31 मई 2021 है। रिक्तियों का विवरण यहाँ मैं आपको बता दूं तो पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय दो सौ पंचानवे प्लस बत्तीस टोटल तीन सौ सत्रह है। वहीं पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक की छः सौ चौबीस प्लस बीस टोटल छः सौ चौवालीस। वहीं पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा का तीन सौ अट्ठावन पद है। कुल रिक्तियाँ आपने यहाँ देख ही लिया है, तेरह सौ उनतीस हो रही हैं। आवेदन शुल्क जो रहने वाला है चार सौ रुपये है मात्र। आयु सीमा भी इसमें भी 21 से लेके 28 वर्ष तक ही दिया गया है। फ्रेंड, लगातार जो है स्टूडेंट आयु सीमा को लेकर काफ़ी परेशान हो रहे हैं, लेकिन इसका भी एज जो है 28 से 21 से 28 वर्ष ही रखा गया है। अब इसमें क्वालिफिकेशन क्या है मैं आपको बता देता हूं। तो शैक्षिक योग्यता जो है किसी भी यूनिवर्सिटी से आपको स्नातक उत्तीर्ण होना जरूरी है, यानी ग्रेजुएशन आपको पास होना जरूरी है।
इसके अलावा अभ्यर्थी को कंप्यूटर पर हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग में प्रवीणता के साथ ही मान्यता प्राप्त संस्था नी, नीलेट सोसाइटी से ओ लेवल कंप्यूटर परीक्षा उत्तीर्ण की हो। यानी ओ लेवल आपको क्या हो, कंप्यूटर की एक डिग्री चाहिए, वो ट्रिपल सी की तो अभी इसमें नहीं बात की गई है, ओ लेवल बताया जा रहा है नीलेट का, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ देख सकते हैं उसको टाइपिंग भी आनी चाहिए कंप्यूटर पे, हिंदी या अंग्रेजी टाइपिंग आनी चाहिए। अब चलिए इसकी चयन प्रक्रिया के बारे में जान लेते हैं। तो जिन अभ्यर्थियों के आवेदन सही पाए जाएंगे उन्हें 400 अंकों ऑनलाइन लिखित परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। और इस परीक्षा में चार भाग होते हैं, पहला सामान्य हिंदी, दूसरा कंप्यूटर ज्ञान, ठीक है, 100 अंक के। उसके बाद दूसरा जो होगा आप लोग का सामान्य जानकारी समसामयिकी विषय 100 अंक के। तीसरा संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा 100 अंक के होंगे। चौथा मानसिक अभिरुचि परीक्षा एवं तार्किक परीक्षा के लिए 100 अंक निर्धारित होंगे। सेकंड जो होगा, लिखित परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों को दस्तावेज सत्यापन व शारीरिक परीक्षा डीवी पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। यानी अगर आपका लिखित परीक्षा में सफल हो गए तो आपके जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपका शारीरिक मानक परीक्षण किया जाएगा। थर्ड जो है, मानक परीक्षण में भी सफल अभ्यर्थियों को टाइपिंग टेस्ट व आंसू लिपि परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। यानी जिनका मानक परीक्षण भी सफल हो गया उनके लिए अब टाइपिंग टेस्ट होगा, आंसू लिपिक परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। फिर चौथा होगा, इसके बाद सफल अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट बनेगी, जिसके आधार पर चयनित अभ्यर्थियों का मेडिकल टेस्ट होगा, उसके बाद चरित्र सत्यापन कराया जाएगा और इसके बाद अभ्यर्थियों को नियुक्ति दी जाएगी। तो फ्रेंड ये रहा चयन की प्रक्रिया जो मैंने आपके साथ शेयर किया। चलिए मैं आपको डायरेक्ट सरकारी रिजल्ट पे भी ले चलता हूँ, वहाँ से दिखाता हूँ इसका नोटिफिकेशन, सब कुछ एवरीथिंग दिखाता हूँ फ्रेंड। तो फ्रेंड जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, हम लोग सरकारी रिजल्ट पे विजिट कर चुके हैं और आपको यहाँ पे दिखेगा यूपी पुलिस एएसआई और ऑनलाइन फॉर्म 2021। तो चलिए इस पर धीरे से क्लिक here कर देते हैं। मैंने धीरे से इस पर क्लिक कर दिया है। ये जो पोस्ट अपडेट आप लोग यहाँ से देख सकते हैं, आपको दिख जाएगी, 25 फरवरी 2021 दिखा रहा है। ओके फ्रेंड, लेकिन ये पोस्ट आज ही आई हुई है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ स्क्रॉल डाउन करके। यहाँ देखिए एप्लीकेशन जो स्टार्ट होने वाला है 1 मई 2021 से और इसका लास्ट डेट जो है 31 मई 2021 है। और इसका फीस का भी मैंने बता दिया सब कुछ। एग्जाम डेट, अभी एडमिट कार्ड के बारे में कोई जानकारी नहीं है। एप्लीकेशन फीस जो जनरल और ओबीसी की 400 है, एससी और एसटी की भी 400 है, ऑल कैटेगरी फीमेल की भी 400 रुपये है इस बार। एज लिमिट की बात कर दे तो मिनिमम एज जो है 21 साल होना चाहिए, मैक्सिमम 28 साल होना चाहिए। एज बिटवीन 1/7/1993 से 1/7/2000 के बीच में होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा एक्स्ट्रा पर रूल के अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ से आपको वैकेंसी मैंने पहले ही बता दिया उसमें, तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं बर्बाद किया जाएगा। कैटेगरी वाइज आप लोग वैकेंसी यहाँ से देख सकते हैं जो मैंने अभी आपको बताया है नीचे भी।
अब इसके बारे में आप लोग देख सकते हैं, अप्लाई ऑनलाइन ये लिंक जो एक्टिवेट होने वाला है 1 मई 2021 से होगा। ओके फ्रेंड, नोटिफिकेशन जो था मैंने ऊपर ही आपको सब कुछ बता दिया है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव यू ऑल।